Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, Kavita Ki Bunai में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए सिंगल कलर में स्वेटर का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। तो ये स्वेटर का डिज़ाइन आप लोग लेडीज़ के लिए, जेंट्स के लिए, बच्चों के लिए कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारा डिज़ाइन बनेगा दो फंदों के मल्टीपल में, दो फंदे, दो फंदे, दो फंदे, आपको जितने फंदों की ज़रूरत हो दो फंदों के मल्टीपल के हिसाब से आपने फंदे लगाने हैं, ठीक है। तो डिज़ाइन शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। तो चलिए डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से, तो जैसा मर्जी आपने बॉर्डर बनाया हो, बॉर्डर बनाने के बाद डिज़ाइन की ये हमारी पहली सिलाई है सीधी साइड से। तो ये देखिए पहला फंदा उतारा, ठीक है, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा पहली सिलाई में, ठीक है, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, पूरे फंदे हम इसी तरह से बनाते हुए जाएंगे। दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, इस तरह से पहली सिलाई सीधी तरफ से, ठीक है, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, एक, दो फंदा उल्टा, एक, दो फंदा सीधा, लास्ट में एक स्टिच उल्टा। तो ये हो गई डिज़ाइन की हमारी पहली सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट, ठीक है। अब डिज़ाइन की दूसरी सिलाई, ये देखिए, अब यहाँ पर ये दो फंदे, ये दो फंदे हमारे उल्ट, ये ये देखिए सीधे बनेंगे, जैसे उल्टे तरफ से उल्टे और सीधे तरफ से सीधे। ये शुरू के दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, ठीक है। पहला फंदा उतारा, अब यहाँ पर दो फंदा उल्टा और दो फंदा सीधा। ये देखिए ये जो उल्टे तरफ से है ये दो फंदे सीधे बनाने हैं इस तरह से, धागा अपनी तरफ। ये देखिए जो दो फंदे हमारे उल्टे तरफ से उल्टे आएंगे और सीधे तरफ से सीधे आएंगे, ये दो फंदे, दो फंदे उल्टे, ठीक है, दो फंदा सीधा, एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। ये दो फंदों को ध्यान देना है आपने, जो दो फंदे हमारे सीधे हैं वो सीधे तरफ से भी सीधे और उल्टे तरफ से भी वो दो फंदे उल्टे बनेंगे।
दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, लास्ट में दो फंदा सीधा, एक स्टिच उल्टा। तो ये हमारी हो गई दो सिलाई कंप्लीट। ठीक है, डिज़ाइन की दूसरी सिलाई। अब डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, जो ये देखिए दो जो शुरू के हमारे उल्टे फंदे हैं, ये दो जो शुरू के उल्टे फंदे हैं, दो फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे। अब ये जो दो सीधे फंदे हैं यहाँ पर हमारा डिज़ाइन बनना है। ठीक है, ये देखिए जैसे एक फंदा बना दिया इस तरह से, फिर दूसरा भी हम वहीं से बनाएंगे, दूसरा फंदा। ठीक है, फिर दूसरे फंदे पर भी जो दो सीधे फंदे हैं दोनों पर हमने इस तरह से बनाना है। जैसे एक फंदा बना दिया, दूसरा फिर से वहीं से दूसरा फंदा बनाना है इस तरह से। ठीक है, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, फिर से ये जो दो सीधे फंदे हैं इनको आपने ध्यान देना है, ये दो सीधे सीधे फंदे पर हमने डिज़ाइन बनाना है। जैसे एक फंदा बना दिया, फिर दूसरा हमने यहीं से बनाना है, दूसरा फंदा। ठीक है, इस तरह से दो सीधे फंदे पर जैसे एक फंदा बनाया, फिर से दूसरा फंदा वहीं से बनाना है, दो फंदा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये दो सीधे फंदों पर हमने जैसे एक फंदा बना दिया, फिर दूसरी बार वहीं से सिलाई लगाकर दूसरा फंदा बनाना है। फिर से दूसरे सीधे फंदे पर भी सेम एक फंदा बनाया, फिर दूसरी बार भी वापस सिलाई लगाकर दूसरा फंदा बनाया। ठीक है, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से दो सीधे फंदे पर एक फंदा बनाया, दूसरा फंदा भी वहीं से बनाना है इस तरह से। एक फंदा बनाया, फिर दूसरा फंदा भी वहीं से बना दिया, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो सीधे फंदों पर एक फंदा बना दिया, फिर वहीं से दूसरा फंदा बना दिया, फिर से एक फंदा बना दिया, फिर वहीं से दूसरा फंदा बना दिया। तो इस तरह से तीसरी सिलाई सीधी साइड से आप पूरे फंदे बनाकर कंप्लीट करेंगे।
तो ये हमारे फंदे कंप्लीट हो गए। ये देखिए, जो दो सीधे फंदे हैं उस पर हमने एक बार बना दिया, फिर दूसरा भी बना दिया, ठीक है। फिर से एक बार बना दिया, फिर दूसरे बार भी बना दिया, लास्ट में एस स्टिच सीधा। तो ये हो गई हमारे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई कंप्लीट। डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये देखिए पहला फंदा उतारा, पहला फंदा उतारा। अब धागा पीछे की तरफ करेंगे। अब जो दो फंदों पर हमने दो बार रोल किया हुआ है, पहले इनको खोलना है। इस तरह से खोल दिया। खोलने के बाद वापस ऐसे लेंगे सिलाई पर। फिर ये दो फंदों के पीछे से, ये जो खोला फंदा है, इन दो फंदों के पीछे से हमने एक फंदा बनाया है। इस तरह से एक फंदा बनाना है। फिर ये दो फंदों के इधर से, ठीक है, इधर से दो फंदों के इधर से फिर से एक फंदा बनाना है। इस तरह से पूरे फंदे हमने इसी तरह से बनाने हैं। धागा अपनी तरफ। फिर यहाँ पर दो सीधा फंदा है, इनको दो सीधा ही बनाएंगे, दो फंदा सीधा, ठीक है। धागा हमारा बाहर की तरफ ही रहेगा। अब ये दो फंदों को खोलना है, इस तरह से खोल दिया। फिर पीछे से ये दो फंदों के पीछे से इस तरह से सिलाई लगाकर एक फंदा बनाया, फिर दूसरा फंदा इधर से बनाना है इस तरह से, ठीक है। फिर से दो फंदा सीधा, फिर से ये दो फंदों को खोलेंगे, फिर वापस सिलाई पर लेंगे। फिर ये दो फंदों के पीछे से एक्स्ट्रा फंदा बनाया, फिर ये फंदे से बनाया इस तरह से, ठीक है। फिर से दो फंदा सीधा, दो फंदों को खोल देंगे। खोलने के बाद ये दो फंदों के पीछे से एक्स्ट्रा फंदा बनाया, फिर ये दो फंदों के बीच से इस तरह से, फिर से दो फंदा सीधा, फिर से ये दो फंदों को खोलेंगे। खोलने के बाद वापस सिलाई पर लिया, फिर पीछे से इस तरह से एक्स्ट्रा फंदा बनाया, फिर इधर से, ठीक है, बीच से, फंदों के बीच से, फिर से दो फंदा सीधा, फिर से ये दो फंदों को खोलेंगे, वापस सिलाई पर लेंगे, फिर पीछे से एक एक्स्ट्रा फंदा बनाया, फिर इधर से, यानी कि जो दो फंदे हैं तो दो फंदों से दो फंदे ही बन रहे हैं हमारे, ठीक है। तो इस तरह से डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट करेंगे।
तो यहाँ पर लास्ट में दो फंदा सीधा, एक एस स्टिच उल्टा। तो ये हो गई डिज़ाइन की चौथी सिलाई कंप्लीट। तो हमारा ये डिज़ाइन सिर्फ और सिर्फ चार सिलाई का डिज़ाइन है। तो ये देखिए हमारा डिज़ाइन पैटर्न इस तरह से बनते हुए आएगा। फिर से हमने सेम वही रिपीट करना है, धागा अपनी तरफ, पहला एस स्टिच इसको हमने उतारा, ठीक है। फिर से दो फंदा उल्टा, जो हमारे डिज़ाइन के दो फंदे हैं वो यहाँ पर सीधा आएगा, ठीक है। तो सेम वही फिर से डिज़ाइन की फिर से पहली सिलाई, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा। जो डिज़ाइन के फंदे हैं वो दो फंदे हमारे सीधे आएंगे, ठीक है, इसका ध्यान देना है। दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, पहली सिलाई सीधी साइड से, दो फंदा सीधा। जो डिज़ाइन के फंदे हैं वो दो फंदे सीधे बनेंगे जब आपका अगले बार डिज़ाइन बनाएंगे। लास्ट में एस स्टिच सीधा। तो ये फिर से डिज़ाइन की हमारी पहली सिलाई हो गई कंप्लीट। ये देखिए हमारा डिज़ाइन पैटर्न बहुत ही प्यारा सा खिल कर आ रहा है। दूसरी सिलाई, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, ये देखिए दो, ये लास्ट में ये एस स्टिच इसको उतारेंगे, दो फंदा, ये डिज़ाइन के फंदा उल्टा। अब उसके बाद ये देखिए जो बीच में हमारे दो फंदे हैं इस तरह से बिल्कुल इजीली पता चल जाएगा, ये दो फंदा सीधा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, ठीक है। दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, ये देखिए जो डिज़ाइन के फंदे हैं आपके उल्टे तरफ से उल्टे और सीधे तरफ से सीधे बनेंगे। जैसे ये दो डिज़ाइन के फंदे हैं उल्टे, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, लास्ट में एक स्टिच उल्टा। तो ये हो गई फिर से दो सिलाई कंप्लीट। फिर से डिज़ाइन की तीसरी सिलाई हमारी सीधी साइड से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे फंदे बना दिया, धागा पीछे। ये दो सीधे फंदे पर हमारा डिज़ाइन बनना है, सेम वही डिज़ाइन है, ठीक है। जो दो सीधे फंदे पर, यानी कि जो पहले डिज़ाइन बना है सेम वही डिज़ाइन हमारा यहीं पर बनना है। फिर से एक फंदा बना दिया, फिर वहीं से दो फंदा बनाना है। इस तरह से दो सीधे फंदे पर एक फंदा बनाया, फिर से दूसरा फंदा बनाया, ठीक है।
सेम हमारा डिज़ाइन वही है। तो ये तीसरी सिलाई है, सीधी साइड से आपको इस तरह से डिज़ाइन डालना है। दो फंदों पर दो दो बार, जैसे एक फंदा बना दिया, दूसरा फंदा बना दिया, एक बना दिया, फिर दूसरा बना दिया, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा बना दिया, फिर दूसरा बना दिया, एक फंदा बनाया, फिर दूसरा बनाया, धागा अपनी तरफ, एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो सीधे फंदे पर एक फंदा बना दिया, फिर दूसरा फंदा बना दिया, एक फंदा बना दिया, फिर दूसरा फंदा बनाया, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, जहाँ पहले हमारा डिज़ाइन बना है सेम वहीं पर फिर से हमारा डिज़ाइन बनेगा, इसका ध्यान देना है। दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा बना दिया, फिर दूसरा बना दिया, एक फंदा बना दिया, फिर दूसरा फंदा बना दिया, लास्ट में एस स्टिच सीधा। ये तीसरी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट हो गई। ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक। तो डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से, पहला फंदा उतारा। अब ये जो हमने दो बार रोल किया इनको खोलना है, इस तरह से खोल दिया, वापस सिलाई पर लिया, फिर ये दो फंदों के बीच से ये हमारा चौथी जो सिलाई है उल्टी तरफ है पर बुनाई होना है सीधी साइड से, ठीक है। ये दो फंदों के पीछे से फिर से एक फंदा बना दिया, फिर एक फंदा ये दो फंदों के बीच से बना दिया, फिर से दो फंदा सीधा, धागा अपनी सॉरी धागा आपका बाहर ही रहेगा, यहाँ से फंदा बनाया, फिर बीच से फंदा बनाया, फिर दो फंदा सीधा, फिर से ये दो फंदों को खोल दिया, वापस सिलाई पर, ये दो फंदों के पीछे से एक फंदा बनाया, फिर यहाँ से बनाया, फिर दो फंदा सीधा, फिर से ये दो फंदे को खोला, पीछे से सिलाई लगाकर फंदा बनाया, फिर फंदों से बनाया एक फंदा, ठीक है, दो फंदा सीधा, फिर से फंदे को खोला, पीछे से सिलाई लगाकर एक फंदा बनाया, फिर फंदे से एक फंदा बनाया, दो फंदा सीधा, फिर से फंदों को खोला, पीछे से फंदा बनाया, फिर फंदों के बीच से बनाया, फिर से दो फंदा सीधा, लास्ट में एक स्टिच उल्टा। तो ये हो गई डिज़ाइन की फिर से चौथी सिलाई। फिर से आप सेम वही रिपीट करेंगे, ठीक है। चलो दो सिलाई सिंपल मैं बनाई बुनाई करके दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पर घुमा कर धागा अपनी तरफ, सेम हमारा वही दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा। दो सिलाई आपका सिंपल बुनाई होगा, दो सिलाई आपका डिज़ाइन डलना है, ठीक है। इस तरह से आप चार सिलाई बार बार यही रिपीट करें और हमारा डिज़ाइन पैटर्न बनते हुए आएगा। दो फंदा आपका सीधा वही बनेगा जो आपके डिज़ाइन के जो दो फंदे हैं, इस तरह से। दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा। तो ये डिज़ाइन आप बच्चों के लिए, जेंट्स के लिए, बड़ों के लिए ज़रूर ट्राई करें, ठीक है। लास्ट में स्टिच सीधा। तो फिर से ये पहली सिलाई हो गई कंप्लीट। दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से यहाँ पर दो फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा। ये देखिए उल्टे तरफ से आपका ये जो दो फंदा है उल्टे तरफ से उल्टा बन, आ, सीधा बनेगा और सीधे तरफ से उल्टा बनेगा ये दो फंदा। इस तरह से पूरे फंदे कंप्लीट करेंगे। तो जैसे यहाँ पर दो सिलाई कंप्लीट होता है, फिर दो सिलाई में आपने डिज़ाइन डालना है। दो दो जो सीधे फंदे हैं सीधे साइड से, उन दो फंदों पर आपने दो दो फंदा बनाना है। चौथी सिलाई में आपने दो फंदों को खोलते हुए उसके पीछे से और बीच से आपने एक फंदा बनाना है। तो इस तरह से आपका डिज़ाइन बनकर आएगा। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा ये हमारा डिज़ाइन बनकर आएगा, ठीक है। ये देखिए, तो ये डिज़ाइन आप बच्चों के लिए, बड़ों के लिए ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आप लोगों को मेरी डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगती है, समझ आती है, तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो ठीक है दोस्तों, बाय, थैंक यू.